नमस्कार, मैं हूं सच्चिदानंद वशिष्ठ। सज्जनों, ये जो वीडियो हम लेकर के आए हैं ये शनि के परिवर्तन के ऊपर है। शनि 17 जनवरी को अपना राशि परिवर्तन करेंगे और ये मिथुन राशि वालों के लिए एक बहुत ही शुभ समाचार है। शुभ समाचार क्या है कि मिथुन राशि वालों को शनि की ढैया चल रही थी, स्वास्थ्य के लिए, मान सम्मान के लिए और आपके हर प्रकार की जो है ये परेशानियां आपको दे रहे थे। लेकिन अब वहां से शनि आपके निकल चुके हैं, निकल जाएंगे 17 जनवरी 2023 के अंदर, और ये वहां से आपके भाग्य के स्थान के ऊपर पहुंच जाएंगे। और भाग्य के स्थान पर पहुंचने का मतलब अपने घर के अंदर हैं तो हर व्यक्ति अपनी जगह को बुलंद करता है, आबाद करता है, वृद्धि करता है, तो वहां पर आपके भाग्य में वृद्धि होगी। भाग्य आपका अकस्मात चमकेगा और वो आपको बुलंदियों पर लेकर के जाएगा, अपने लक्ष्य पर लेकर के जाएगा। जो भी काम आपके पहले से अधूरे पड़े हुए हैं, अटके पड़े हुए हैं, रुके हुए हैं, उन कामों के होने की पूरी पूरी संभावना ये शनि बनाते हैं। और यहाँ पर बैठ करके, नवम स्थान में बैठ करके, और शनि आपको अच्छी अच्छी लंबी लंबी यात्राएं भी करवाएगा और वो यात्राएं आपके जीवन के अंदर लाभ देने वाली होंगी, भाग्य को आगे बढ़ाने वाली होंगी। और इस समय पर किया गया कोई भी कार्य जो आप प्रारंभ करेंगे वो आपके लक्ष्य तक पहुंचाने वाला होगा। ढाई वर्ष ये शनि यहां पर बैठ करके ये समझिए कि आपके भाग्य में वारे न्यारे कर देंगे, अतुल सफलताएं आपको देंगे, जिससे कि आपका नाम होगा, आपका यश होगा, आपकी प्रतिष्ठा बढ़ेगी और आप जो हैं आपके मित्रों के अंदर अच्छा मेल होगा। अब यहां बैठे हुए शनि इतना तो फल इन्होंने दे दिया, लेकिन इसके साथ साथ शनि की जहां जहां दृष्टि होती है उनके ऊपर भी हमें विचार करना चाहिए, क्योंकि शनि की दृष्टि जो होती है वो शुभ नहीं होती। और इनकी यहां से बैठ करके इनकी दृष्टि कहां जा रही है, आपके लाभ स्थान पर जा रही है। लाभ स्थान के ऊपर जा रही है तो भाग्य को तो बढ़ाएंगे, यात्राएं भी करवाएंगे, अच्छी योजना भी बनाएंगे, लेकिन आर्थिक जो विकास है उसमें कहीं ना कहीं रुकावट जरूर पैदा होगी।
और जो पहले से चले आ रहे आ रहे जो कार्य हैं जिनका परिणाम अब निकलने वाला है वो निकलेगा, लेकिन उसके अंदर थोड़ा सा विलंब करेंगे, क्योंकि शनि चरती थी शनि है, जो धीरे चलता है उसका नाम शनि होता है। और शनि पूरे नवग्रहों के अंदर सबसे धीमी गति से चलने वाले होते हैं। तो यहां पर आपको इस इस प्रकार की जो है परेशानियां होंगी। लेकिन इन शनि की अब जो दृष्टि है, सप्तम दृष्टि से आपके तृतीय स्थान को देख रहे हैं। तीसरा स्थान मित्रों का भी होता है, तीसरा स्थान छोटे भाइयों का भी होता है, तीसरा स्थान पराक्रम का भी होता है, तीसरा स्थान साहस का भी होता है, सामर्थ्य का होता है, पुरुषार्थ का होता है। तो शनि की वहां पर जो दृष्टि है छोटे भाइयों से, अगर आपके छोटे भाई हैं, कोई आदमी कहे मेरे तो छोटा भाई ही नहीं है, तो छोटे छोटे भाइयों से कुछ विवाद हो सकता है। छोटे भाइयों के ऊपर शनि का कुछ भी दुष्प्रभाव हो सकता है, मित्रों के साथ टकराव हो सकता है, विवाद हो सकता है, मैत्री जो है नए मित्र बनने में दिक्कतें आएंगी, अपना प्रभाव कुछ क्षीण हो सकता है। तो इन शनि की जो कृपा है उसको प्राप्त आपको करना चाहिए, वो भी उपाय मैं आपको बताऊंगा। लेकिन अब शनि की जो दृष्टि है, दसम दृष्टि, वो आपके लिए बहुत ही उत्तम है, सर्वोत्तम है। शनि की जो दसम दृष्टि है वो आपके छठे स्थान के ऊपर जा रही है, और छठा स्थान होता है रोगों का, ऋण का और शत्रुओं का। इसके अलावा मामा का, यानी माता का भाई, तो उन स्थानों के अंदर शनि का शुभ प्रभाव होगा। कारण शुभ प्रभाव क्या होगा कि रोगों को मिटाएंगे। वहां पर शनि का होगा तो अशुभ प्रभाव, लेकिन आपके लिए शुभ हो जाएगा। यानी रोगों को नष्ट करेंगे तो आप स्वस्थ होंगे, ऋण को नष्ट करेंगे तो आप ऋण होंगे। और ऋण नष्ट कैसे होगा? क्योंकि आपकी आमदनी बढ़ेगी, आपके भाग्य में वृद्धि होगी, तो ऋण जो है आपके नष्ट होंगे, रोग आपके नष्ट होंगे और शत्रु भी आपके नष्ट होंगे। अगर आपका कोई भी विवाद कोर्ट में चल रहा है तो उस कोर्ट केस के अंदर सफलताओं की संभावना बढ़ती चली जाएंगी या सफल भी आप हो जाएंगे। तो ये शनि की विशेषता यहां पर रही। अब आपको करना क्या है कि शनि अच्छा होते हुए भी, भाग्य में बैठा हुआ भी, आपको अच्छा परिणाम देता हुआ भी, कुछ स्थानों में तो इसने बिगाड़ पैदा किया, जैसे कि भाई के स्थान में, मित्रों के स्थान में, अपने सामर्थ्य और क्षमता के स्थान के अंदर इसने कुछ बिगाड़ जो पैदा किया है, तो शनि की उपासना भी आप करते रहें।
शनि का दान भी आप करते रहें, शनि की शांति भी आप करते रहें। और शनि का मंत्र है, वैदिक मंत्र अगर आप करते हैं तो ओम शन्नो देवी रविष्टय आपो भवन्तु पीतये संजो रविश्रवन्तु नः। और बीज मंत्र करते हैं तो ओम प्राम प्रीम प्रोम सह शनये नमः। और अगर और भी लघु मंत्र करना चाहते हैं तो ओम शम शनिश्चराय नमः, शम शनये नमः। इन मंत्रों में कोई भी एक मंत्र आप जो है ले लीजिएगा। तेल का, लोहे का, काले उड़द का, तिल का, काले कंबल का और चमड़े का, इनके जो है आप दान भी करेंगे तो शनि प्रसन्न होंगे। उससे आपके जो जितने व्यवधान हैं, रुकावट है, वो सारी समाप्त होंगी, शनि की कृपा होगी। और बाकी अगर आप हनुमान जी की उपासना साथ में करते हैं तो चार चांद लग जाएंगे, अर्थात ये आपके उपाय और भी ज़्यादा सार्थक हो जाएंगे। तो ये मैंने मिथुन राशि वालों के लिए 2023 में आने वाला जो शनि है उसके बारे में बताया, और जो शनि परिवर्तन है उसके बारे में बताया, और यही प्रभाव शनि का ढाई वर्ष तक चलेगा। एक जैसा तो कभी भी नहीं रहता है, लेकिन उसके अंदर अनुपात अगर हम लगाते हैं तो शनि कुल मिलाकर के आपके लिए श्रेष्ठ जाएंगे, अच्छा फल देने वाले होंगे। और बाकी आपको कोई जानकारी की आवश्यकता है तो इन नंबरों के ऊपर संपर्क करके कार्यालय से अपॉइंटमेंट लेकर के और आप जो है जो भी जानना चाहते हैं, कार्यालय की सेवाएं हैं, वो सेवाएं भी अर्पण करो और अपना लाभ भी आप लीजिएगा। नमस्कार।